हेलो गाइस, मेरा नाम है सुमित कुमार और आप देख रहे हैं boost yourself we inform better. तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि पिछली वीडियो जो नंबर वन पे थी bel की, उस सीरीज़ में मैंने आपको ये बताया था कि bharat electronics limited में project engineer as well as trainee engineer बनने के लिए आपको कौन-कौन से प्रोसेसेस करने होंगे, जिन प्रोसेसेस को पार करके आप project engineer as well as trainee engineer का ड्रीम पूरा कर पाएंगे bharat electronics limited में। ठीक है, सो आई होप आपको वो वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। जिन लोगों को वो वीडियो समझ में नहीं आई है, कृपया करके कमेंट बॉक्स हमारा खुला हुआ है, वहाँ पे आप अच्छे तरीके से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं सभी के रिप्लाई दूंगा। या तो आप हमारे जो डिस्क्रिप्शन में उधर पे आपको एक लिंक मिलेगी हमारे इंस्टाग्राम की, वहाँ पे भी आप जाकर पर्सनली फॉलो करके मुझे पर्सनली मैसेज भेज सकते हैं। वहाँ पे भी मैं आपको कॉल कर सकता हूँ और आपके मैसेज का रिप्लाई अवश्य दूंगा वहाँ पे। ठीक है, तो ये आप कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है पूरी तरीके से। कोई भी क्वेश्चन हो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, मैं आपका रिप्लाई दे दूँगा। ये रही बात नंबर वन। तो सेकंड बात ये रही कि ये जो वीडियो होगी वो पूरी तरीके से bharat electronics limited का जो trainee engineer का एग्ज़ाम होता है और जो project engineer का जो एग्ज़ाम होता है उसके ऊपर है कि आपका रिटन एग्ज़ाम कैसा होगा, ठीक है, और उसका सिलेबस क्या-क्या होगा और उसका पैटर्न क्या-क्या होता है, वो इस वीडियो में ही मैं बात करूंगा पूरा ए टू जेड। ठीक है, ताकि आपको कोई डिस, आ, आ, मतलब दिक्कत ना हो कि क्या सिलेबस है, क्या पैटर्न है, कि बिना पैटर्न के हम लोग चले जा रहे हैं वहाँ पे। क्योंकि bharat electronics limited में नोटिफिकेशन में वो कहीं पे भी पैटर्न या तो सिलेबस का कोई जिक्र नहीं करता, केवल आपको बोल देता है कि हाँ रिटन एग्जाम है, after that interview, after that your selection will be done, यही बोलता है वो। ठीक है, bharat electronics limited. लेकिन उसके अंदर क्या-क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा अच्छे तरीके से कि रिटन एग्जाम आपका कैसा होता है। तो बने रहिए इस वीडियो में। मेरा नाम है सुमित कुमार और आप देख रहे हैं boost yourself HPCL, we inform you better. So सबसे पहले बात यह आती है कि trainee engineer और project engineer का जो सिलेबस होता है, मतलब कि जो हमारा रिटन एग्जाम होगा वो सेम ही लगभग होता है। ऐसा कुछ नहीं होता कि इसमें डिफिकल्टी ज़्यादा है, इसमें डिफिकल्टी कम। भारत, bharat electronics जो लिमिटेड है वो कठिन पेपर भी बना सकती है और सरल पेपर भी बना सकती है। ठीक है, वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। हो सकता है कि trainee engineer का कठिन पेपर बना दिया हो जबकि project engineer का पेपर सरल बना दिया हो। तो ऐसा मायने मत रखना कि project engineer का जो पेपर आता है बहुत सरल, अ, बहुत कठिन आता है और trainee engineer का जो पेपर आता है बहुत सरल आता है। सरल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, वी कांट इमेजिन. ठीक है, हम उसमें इमेजिन नहीं कर सकते कि कितना होगा कठिन, कितना सरल होगा, कितना कठिन होगा। project engineer का अलग एक वो है और trainee engineer का एक अलग है। ऐसा कहीं मत समझना, दोनों ही जो पेपर का पैटर्न होगा, जो पेपर की डिफिकल्टी होगी वो दोनों के लिए ही सेम होगी। ये पॉइंट नंबर वन रहा आपके लिए। ठीक है, अब बात रही कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि bharat electronics limited की कुल मिला के नौ यूनिट्स हैं। ठीक है, नौ यूनिट्स के जो नाम थे वो आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे यहाँ पे। ठीक है, तो इन नौ यूनिट्स में क्या-क्या होता है पता है आपको? ये नौ यूनिट्स होती हैं, इनका पेपर का जो पैटर्न होता है, पैटर्न जो आपने सुना होगा ना कि हंड्रेड मार्क्स का आता है प्लस पचास मार्क्स, आप हंड्रेड मार्क्स का आपका आता है टेक्निकल और पचास मार्क्स का आपका आता है नॉन टेक्निकल, तो इसको पैटर्न बोलते हैं। अभी मैं एग्जामिनेशन सिलेबस की अलग से बात करूंगा, पहले मैं पैटर्न की बात कर लेता हूँ। तो यहाँ पे पैटर्न जो होता है वो सभी का अलग अलग है।
कोई हो सकता है 150 मार्क्स का आपको टेक्निकली पकड़ा दे, ठीक है, उसमें नॉन टेक का पोर्शन ही ना दे। कोई हो सकता है आपको 85 मार्क्स का पैटर्न दे दे, कोई हो सकता है आपको 100 मार्क्स का ही पूरा दे दे। सो किसी भी यूनिट में हम कह नहीं सकते कि हाँ वो किस तरीके का पैटर्न डिज़ाइन करेगी, वो अपने मन से कोई भी पैटर्न डिज़ाइन कर सकती है। हो सकता है कि 100 जो आपके क्वेश्चन दे रखे हैं वो 1 मार्क्स के हों, ऐसा भी हो सकता है। और ऐसा भी हो सकता है कि आपको 50 क्वेश्चन वो दे दे और टू टू मार्क्स के हों, ऐसा भी हो सकता है। क्योंकि मैंने खुद एग्ज़ाम दिया है इसका, तो बता सकता हूँ कि वहाँ पर कहीं पे मैंने एक एग्ज़ाम दिया था तो वहाँ पर 100 क्वेश्चन थे और 100 नंबर का ही पेपर था और नो नेगेटिव मार्किंग थी। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और मैं बता देना चाहता हूँ कि जो भी पेपर होगा वो नो नेगेटिव मार्किंग का होगा, यानी कि गलत उत्तर देने पर आपको कोई भी मार्क्स डिडक्ट नहीं किया जाएगा। आपके जितने मार्क्स सही होंगे आपको, मतलब जितने क्वेश्चन आपके सही होंगे उतने मार्क्स आपको दिए जाएंगे। तो ये सही रहेगा। पैटर्न डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है, मे बी फिफ्टी क्वेश्चन हो आपके, मे बी और फिफ्टी क्वेश्चन हो और उसमें टू टू मार्क्स का हो तो आपका हंड्रेड मार्क्स का हो गया, लेकिन पेपर का पैटर्न ही अलग है। फिफ्टी क्वेश्चन है वहाँ पर, ठीक है, और फिफ्टी क्वेश्चन में भी कुछ टेक्निकल है कुछ नॉन टेक है, ठीक, ऐसा भी हो सकता है। और हंड्रेड क्वेश्चन होंगे उसमें एट्टी फाइव आपके टेक्निकल हो सकते हैं, फिफ्टीन आपके नॉन टेक हो सकते हैं, तो ऐसा रहेगा। सो, पहले बात करता हूँ मैं नॉन टेक की। तो देखिए नॉन टेक में बहुत ज़्यादा कुछ डिफिकल्टी नहीं आएगी, जो आएगा वो आपका बेसिक लेवल तक आएगा, जो आप पढ़ के आए होंगे अच्छे तरीके से। लाभ हानि जो होता है, प्रॉफिट एंड लॉस होता है आपका, ठीक है, डिस्टेंस वगैरह क्वेश्चन होते हैं आपके, ऐसे क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे। डायरेक्शन एंड डिस्टेंस के कुछ क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। सो, मैं ये नहीं बता सकता कौन से टॉपिक से वो क्वेश्चन ले सकते हैं, बट ये बता सकता हूँ कि बहुत कठिन नहीं आएगा, बहुत ही सरल लेवल पर आएगा। आप थोड़ा मोड़ा तैयारी अगर कर सकते हैं तो कर लीजिए। यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस मैंने भी देखी हैं, उपलब्ध हैं, आप वहां से पढ़ के अच्छे तरीके से नॉन टेक का जो पोर्शन है, चाहे वो पंद्रह नंबर का आ रहा हो चाहे वो बीस नंबर का आ रहा हो, कर लीजिए। बट ज़्यादा से ज़्यादा जो फोकस किया जाएगा वो टेक्निकल पोर्शन को किया जाएगा। अब बात करते हैं टेक्निकल पोर्शन की, ठीक है। तो मैंने अभी बता दिया कि पेपर का पैटर्न निश्चित नहीं है, मतलब उसको हम डिफाइन ही नहीं कर सकते, कुछ भी वो बना के दे सकती है कि अगर मैं किसी भी यूनिट एक का बताने जाऊंगा, चाहे मैं गाज़ियाबाद का बताने जाऊं, तो बाकी यूनिट्स का अपना अलग पेपर दे सकती हैं, ठीक है। तब आप कहेंगे कि सर आपने बताया था कि हंड्रेड प्लस फिफ्टी का जो होगा हमारा पेपर का पैटर्न, बट यहाँ पे एट्टी फाइव मार्क्स का पेपर आ रहा है या फिर एट्टी फाइव क्वेश्चन आ रहे हैं। तो मैं वो बताना नहीं चाहूँगा क्योंकि सभी यूनिट्स का अलग अलग है, ये आप दिमाग में रखिएगा बात। अब बात करते हैं टेक्निकल का जो सिलेबस है वो क्या रहेगा। देखिए टेक्निकल का सिलेबस जो रहता है बिल्कुल अच्छा रहता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये मत करिएगा कि गेट का क्वेश्चन लगा के आप जा रहे हैं वहाँ पे, ऐसा कुछ नहीं है। बिल्कुल सिंपल लेवल का जो थियोरेटिकल बेसिस क्वेश्चन आते हैं वो रहेंगे, क्योंकि आपको यहाँ पे टाइम का बाउंडेशन देखने के लिए मिलेगा। आ, एक घंटा एक का ही ये पेपर होता है या डेढ़ घंटे का होता है, इससे मैक्सिमम टाइमिंग नहीं मिलता है यहाँ पे। तो आप खुद समझते हैं कि अगर हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन है आपका, हंड्रेड नंबर के क्वेश्चन है आपके और हंड्रेड मार्क्स भी आपका आ रहा है, तो कैसे आप इसको करेंगे? एक घंटा या डेढ़ घंटे में ही पॉसिबल है, इसके बाद आपको नहीं मिलेगा। इसमें न्यूमेरिकल्स नहीं आएंगे, पहली बात तो ये सुनिए, न्यूमेरिकल्स आएगा भी या तो एक या दो ही आएगा, तो वो जो जिसको फार्मूला पता होगा वो फार्मूले के बेसिस पर कर लेगा। उसमें जो पुट करने वाले जो आते हैं ना वेरिएबल्स, मतलब कि इस अगर मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात करूँ, थर्मोडायनेमिक्स में अगर कोई क्वेश्चन दे रखा है कि प्रेशर इतना है, वॉल्यूम कितना है, ठीक है, टेम्परेचर दे रखा है, तो ऐसा कुछ इक्वेशन बना के P V is equal to M R T बना के कुछ क्वेश्चन पूछ देगा आपसे कि मास कितना होना चाहिए, पी वी और टी आपको दे रखा है, ठीक है। सो इस तरीके से थर्मोडायनेमिक्स में बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं कि आपका रेक्टेंगुलर हाइपरबोला किस प्रोसेस में यूज़ होता है, मतलब किस प्रोसेस में खींचा जाता है, क्या बताता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, किस प्रोसेस को प्रदर्शित करता है। सो यहाँ पे आइसो आइसोथर्मल प्रोसेस को करता है, ठीक है, एडियाबैटिक प्रोसेस को भी करता है। सो ऐसे कुछ क्वेश्चन आपसे थोड़े थोड़े पूछे जा सकते हैं, ये बेसिक ही क्वेश्चन है, तो आपको घबराने का कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपल से आप क्या कीजिए, ई एस ई यानी कि इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन की आप बुक ले लीजिए, या तो नहीं भी ले सकते तो ऑनलाइन बहुत सारे पेपर्स आपको मिल जाएंगे। एस के मॉडल का आप पीडीएफ उठा सकते हैं, वहाँ पे आपको बहुत सारे क्वेश्चन जो ई एस ई लेवल के हैं, मतलब इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन के हैं, वहाँ से आप लगा के इस trainee engineer या project engineer के एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि इसमें आपको थ्योरेटिकल बेसिस ज़्यादा मिलेगा क्वेश्चन और आपको न्यूमेरिकल बेसिस जो क्वेश्चन मिलेगा बहुत ही कम मिलेगा, एक या दो, इससे ज़्यादा नहीं मिलने वाला, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ, क्योंकि मैंने भी पेपर दे रखे हैं और लोगों से पूछा भी अच्छी तरीके से, ठीक है, तभी ये वीडियो बना रहा हूँ, तो आपको ज़्यादा कठिन नहीं मिलेगा। बट आपने अगर पढ़ा नहीं होगा तो आपको ये पेपर बहुत ज़्यादा कठिन लगेगा, क्योंकि जब हम कुछ पढ़ते नहीं हैं तो हमको जो छोटा लेवल का क्वेश्चन भी होता है ना, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग कर देता है कि इसका आंसर चार में से क्या होना चाहिए। और हाँ, ये भी बात सुनिए कि इसमें जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही आएंगे, ऐसा नहीं कि कोई डिस्क्रिप्टिव आता हो पेपर, ऐसा कुछ नहीं आएगा, केवल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही आएंगे। पेपर का पैटर्न वही मैं बता रहा हूँ कि डिसाइड नहीं किया गया है, कहीं पे भी कुछ भी पूछा जा सकता है, पेपर का पैटर्न कुछ भी बन सकता है, वो नौ यूनिट में कोई भी डिफाइन नहीं है कि कौन सी यूनिट कौन सा पेपर पैटर्न देगी। बस सिलेबस दोनों का ही, बस सभी का सेम ही है सिलेबस, मतलब जो आपके पास मैकेनिकल इंजीनियरिंग का सिलेबस है केवल वही सिलेबस यहाँ पे रखा गया है। उस सिलेबस में आपको क्या करना है, बहुत ही डीप लेवल पे जाके नहीं पढ़ना है कि आप थे, उसका एग्जामिनेशन ही करके बैठ गए हो पूरा अच्छे तरीके से कि ठीक है मैं इस फॉर्मूले का डेरिवेशन करके बैठूंगा या कुछ अच्छी तरह से पढ़ूंगा उसके बारे में। बिल्कुल आप एक थ्योरी बेसिस से पढ़िए और बिल्कुल ज़्यादा मत पढ़िए कि आप गेट के लेवल का ही पढ़ के चले आ रहे हैं, उसके न्यूमेरिकल लगाने का ट्राई कर रहे हैं, ऐसा मत कीजिए। बिल्कुल एक बार जैसे एक कॉपी होती है, हमने उठाया अच्छे तरीके से, हाँ देख रहे हैं, ओके ये भी है थ्योरी में, वो भी है थ्योरी में, थ्योरी पढ़ के जाइए अच्छे तरीके से, क्योंकि थ्योरेटिकल क्वेश्चन वहाँ पे ज़्यादा होंगे as compare to numerical question and as compare to the non technical question. Non technical आपके हो सकता है दस से बारह क्वेश्चन आ जाए, इससे ज़्यादा नहीं आएगा आपका, या तो मैक्सिमम से मैक्सिमम अगर one one hundred plus fifty का अगर पैटर्न होगा तो फिफ्टी आपके वो आ जाएंगे और हंड्रेड आपके टेक्निकल आ जाएंगे, केवल इतना ही मैक्सिमम हो सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा नहीं होगा। हाँ, सारे क्वेश्चन आपके आसान होंगे, बट आपका तैयारी होना चाहिए, अगर आपने पढ़ा है तो हो सकता है, अदरवाइज़ आपका नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि अगर पेपर सरल बन गया तो कट ऑफ हाई चली जाएगी, तो कट ऑफ में आधे बच्चे बाहर हो जाते हैं, इंटरव्यू तक सेलेक्ट ही नहीं हो पाते, ठीक है। और अगर आपका क्या रहा, पेपर कठिन बन गया तो आपको तो ठीक है, जितना क्वेश्चन आप कर लेंगे उस हिसाब से आप सेलेक्ट हो जाएंगे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि दोनों पॉसिबिलिटीज़ में आपको तैयार रहना है, तो थोड़ा आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो पहला जो प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी जो मैंने बताई है वो आपका ई एस सी की बुक रहेगी। बुक आपके पास नहीं है तो जाकर नेट का यूज़ कीजिए, आप इंटरनेट में आप एस के मंडल सर के जो नोट्स होते हैं वो आप ले लीजिए। वहाँ पर आपको ई एस सी लेवल के कुछ क्वेश्चन दिखेंगे, चाहे वो फ्लूइड मैकेनिक्स हो चाहे वो थर्मोडायनेमिक्स हो, मैकेनिकल की यहाँ पे बात मैं कर रहा हूँ। सो वहाँ पर आपको सारे के सारे ई एस सी लेवल के, आई ए एस लेवल के क्वेश्चन मिल जाएंगे जो कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग के होंगे। बाकी जो हैं बच्चे वो अपने अपनी अपनी ब्रांच के हैं, वो क्वेश्चन वहाँ पर डाउनलोड करिए और उसको लगाइए, आपका निकल जाएगा, ठीक है, एग्जाम। और थोड़ा थोड़ा कभी भी आप नेट से पढ़ भी सकते हैं कि छोटे मोटे जो क्वेश्चन होते हैं थ्योरेटिकल बेसिस वो कैसे और उनके पीछे क्या लॉजिक लग रहा है, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। और सेकंड ऑप्शन आपके पास ये है कि आप अगर ये सब नहीं करना चाहते तो आप एक खुर्मी की बुक आती है, ठीक है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की, जो भी मैकेनिकल से हैं उनकी एक बुक आती है, उसमें सारे के सारे चैप्टर वाइज न्यूमेरिकल्स दे रखे होते हैं जो कि आपके प्रिपरेशन स्ट्रेटजी में काम आएंगे, ठीक है। चैप्टर वाइज उसमें न्यूमेरिकल दे रखे होते हैं। अब न्यूमेरिकल का मतलब है थ्योरेटिकल बेसिस जो क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा दे रखे होते हैं, जो प्रीवियस ईयर में कभी पूछे भी गए हैं, जैसे कि एस एस सी जे ई में आपके कोई क्वेश्चन पूछे जाते हैं थ्योरेटिकल लेवल के, उसमें भी आपको मिल जाएगा। तो जो आ, हमारी खुर्मी की बुक आती है उसको भी आप परचेज़ कर सकते हैं, या तो आ, शायद ऑनलाइन होगा तो मैं लिंक दे दूंगा ऑनलाइन डाउनलोड करने का। वैसे मेरे ख्याल से मैंने देखा तो नहीं है, अगर होगा तो मैं यहाँ पे लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके उसे पढ़ सकते हैं। थ्योरेटिकल बेसिस बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं जो आप पढ़ सकते हैं और वहाँ पे यही वाले क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ दिए जाते हैं। ये मैंने एनालाइज वहाँ पे किया है, इसीलिए आपको बता रहा हूँ। सो दो तरीके से आप प्रिपरेशन स्ट्रेटजी कर सकते हैं, या तो आप खुर्मी का बुक खरीद लीजिए, वहाँ से डिफरेंट डिफरेंट आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे थ्योरेटिकल बेसिस पे, थोड़े बहुत न्यूमेरिकल भी आपको मिल जाएंगे। सो वहाँ से आप प्रिपरेशन स्ट्रेटजी कर सकते हैं, ठीक है। उन क्वेश्चन के पीछे क्या नॉलेज लग रहा है, क्या आ, मतलब लॉजिक लग रहा है, वो भी आप समझ सकते हैं। पहला चीज़ ये हो गया। नहीं समझ में आ रहा है कुछ, ई एस सी की प्रीवियस ईयर की बुक उठाइए, ठीक है, वॉल्यूम वन वॉल्यूम सेकंड, उसमें आपको सारे के सारे जो चैप्टर वाइज होंगे, मतलब सब्जेक्ट तो होगा ही उसमें वाइज, लेकिन चैप्टर वाइज भी आपको थ्योरेटिकल बेसिस कुछ क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, वो आप सॉल्व कर लीजिए, बाकी तो आपका काम हो जाएगा। इतना करिए बस आप, और आप अच्छे तरीके से उस पेपर को क्रैक कर लेंगे। ये गारंटी की बात है, ये मैंने भी कर रखा है इसीलिए बता रहा हूँ मैं आपको। तो ये आपको करना है पहले तो आप ये दोनों कर लेंगे। और ज़्यादा पढ़ना कुछ चाहते हैं तो गेट के थ्योरेटिकल बेसिस क्वेश्चन है वो लगा लीजिए, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो। अगर टाइम नहीं है तो ई एस के या फिर खुर्मी के जो क्वेश्चन है वो आप लगा के जाइए, आपका हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि आपको जो एग्जामिनेशन पैटर्न है वो आपका निश्चित नहीं है, यानी कि डिफाइन नहीं किया गया है। जो आपका एग्जामिनेशन पैटर्न है कि किस बेसिस पे आपके क्वेश्चन आएंगे, मतलब हंड्रेड प्लस फिफ्टी के रूप में आएंगे कि एटी फाइव क्वेश्चन आएंगे कि हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे कि पचास क्वेश्चन आएंगे, ये डिफाइन नहीं है। कोई भी यूनिट कोई सा भी पैटर्न पे जो पैटर्न है जो पेपर का वो यूज़ कर सकती है। बट इसमें जो क्वेश्चंस आएंगे वो मैं बता चुका हूँ, ज़्यादा डिफिकल्ट लेवल का नहीं आएगा। अगर आपने पढ़ाई नहीं कर रखी तो आप नहीं कर पाएंगे, और अगर पढ़ाई कर रखी है थोड़ी बहुत, यानी कि बेसिक लेवल आपका पूरा प्रिपेयर्ड है, तो आप अच्छे तरीके से उन क्वेश्चंस को हल कर सकते हैं और trainee engineer का जो और project engineer का जो आपका जो एग्जामिनेशन है उसको क्रैक कर सकते हैं। बात यह रही कि दोनों के पेपर में कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता, दोनों पेपर समान ही होते हैं। बट ये मत समझिएगा कि project engineer का पेपर बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता है और trainee का बहुत ही ज़्यादा मतलब हल्का लेवल का होता है, ईजी लेवल का होता है। नहीं, ऐसे भी हो सकता है कि प्रोजेक्ट का बहुत ही ईजी आ जाए और trainee का बहुत ज़्यादा हार्ड आ जाए, तो ऐसा भी होता है। तो आशा करता हूँ फर्स्ट video की तरह आपको ये सेकंड video जो मैंने एग्ज़ाम क्रैक करने का बताया हुआ है कि आपको प्रिपरेशन कहाँ से करना है और ज़्यादा वरी नहीं करना है कि क्वेश्चन लेवल बहुत ही डिफिकल्ट आएंगे, नहीं, बहुत ही ईजी लेवल आएगा, बट आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी, थोड़ा बेसिक लेवल पर जाकर, बहुत हार्ड नहीं पढ़ना है, थोड़ा स्मार्टली तरीके से पढ़ना है। आप गेट का न्यूमेरिकल मत लगाइएगा क्योंकि क्योंकि यहाँ पर न्यूमेरिकल नहीं आने वाला बिल्कुल भी, एक या दो न्यूमेरिकल मिलेगा, वो भी बहुत ही छोटा सा न्यूमेरिकल आपको मिल सकता है। तो इस तरीके से यहाँ पे video समाप्त होती है। तो मैं मिलता हूँ आपके साथ एक नेक्स्ट video में, यानी कि थर्ड नंबर video पे, जहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि आपको इंटरव्यू कैसे देना है अच्छे तरीके से, प्रिपेयर आपको कैसे करना है अपने आप को इंटरव्यू देने के लिए, ताकि आप वहाँ पे ऑफलाइन इंटरव्यू दे सकें। सो मैं मिलता हूँ आपके साथ एक नेक्स्ट video में, तब तक के लिए good bye and take care of yourself. और जिन लोगों ने भी हमारे चैनल boost yourself को सब्सक्राइब नहीं कर रखा, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और इस बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि आने वाले जो video है इंटरव्यू के ऊपर और फाइनल सिलेक्शन के ऊपर जो video बनेगी उसकी नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल पाए। सो मैं मिलता हूँ आपके साथ एक नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।